हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ कि रोज़ की तरह आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ढेर सारी ऐसी ट्रिक्स और बहुत ज़रूरी जानकारी जो हम सबके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। इस वीडियो को देखने के बाद आपके घर के खर्चे आधे हो जाएंगे और साथ ही साथ आपकी ढेर सारी बचत भी होने वाली है। और मिक्सी के जार में चाय डालना क्यों ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी जानकारी आज मैं आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए बिना देरी के वीडियो देखना शुरू करते हैं। वीडियो ज़रा से भी पसंद आई तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, जब कभी भी हम किचन में काम करते हैं और सब्जियां काटना शुरू करते हैं, खास तौर पे ये फूल गोभी है या बंद गोभी है, तो हम सभी जानते हैं कि ये जो सब्जियां होती हैं ये हम तक पहुंचने से पहले ना जाने कितने रास्तों से होकर गुजरती हैं, ना जाने कहां-कहां गिरती हैं, कितनी बोरियों में भर के इनको रखा जाता है, जिसकी वजह से ना जाने कितने सारे जर्म्स और कीटाणु इन पर लगे होते हैं, कितनी सारी मिट्टियाँ इन पर लगी होती हैं। तो जब कभी भी आप फूल गोभी या बंद गोभी बनाएं तो उससे पहले एक बहुत ज़रूरी काम ज़रूर से करिएगा, वो ये कि सबसे पहले आप फूल गोभी हो या बंद गोभी, इसे थोड़ा सा गैस ऑन करके गैस की आंच ज़रूर दिखाइएगा। थोड़ा सा आप इसको सेक लेंगे तो इसके जितने भी जर्म्स होंगे वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगे और साथ ही साथ जब ये थोड़ी सी सिक जाएगी तो इसके अंदर के जो कीड़े होंगे वो भी मर जाएंगे और ये सिकी हुई गोभी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपने अगर कभी ट्राई नहीं किया है तो इसको ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, आपको बेहद पसंद आएगी। और ये ट्रिक ज़रूर से आजमाइएगा जब कभी भी आपको फूल गोभी बनानी हो या बंद गोभी बनानी हो तो इस तरीके को ज़रूर से आजमाइएगा। उसके बाद जब आप इसका डंठल काट देते हैं ना, तो इसको डस्टबिन में फेंकने की जगह आप गाय को दे सकते हैं या किसी भी जानवर को दे सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगली ट्रिक की तरफ। दोस्तों, जब कभी भी हम आलू काटते हैं तो हम सब अक्सर क्या गलती करते हैं कि आलू के जो छिलके होते हैं इनको निकाल देते हैं। जो ये पुराने वाले आलू होते हैं ना, इनके छिलकों को तो भूल के भी आपको नहीं निकालना चाहिए, मतलब आलू को आपको छिलकों के साथ ही खाना चाहिए। कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो आलू और छिलके को दोनों को अपनी सब्जी में यूज़ करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ना आलू के छिलके निकाल कर ही सब्जी बनाना पसंद करते हैं। लेकिन जो इसके छिलके होते हैं, हम नहीं जानते इनके अंदर कितने सारे विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो कि हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। कई लोग क्या करते हैं कि आलू के छिलके निकालना पसंद ही करते हैं। वो सोचते हैं कि छिलके के साथ आलू थोड़ा अच्छा नहीं लगता, मिट्टी वगैरह लगी होती है। तो आजकल तो नए आलू आ गए हैं मार्केट में, तो इनको तो आप बिल्कुल भी छिलके के साथ मत खाइएगा। लेकिन जो पुराने आलू होते हैं जिनके छिलके थोड़े मोटे होते हैं, इन्हें आप साफ़ करके अच्छे से क्लीन करके छिलकों के साथ खा सकते हैं। लेकिन अगर आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है आलू छिलके के साथ तो और आपको छिलना ही पसंद है, तो फिर भी आप इनके छिलकों को बिल्कुल भी वेस्ट करने की गलती, फेंकने की गलती बिल्कुल मत करिएगा। जब कभी भी आप आलू छीलते हैं तो उससे पहले एक बर्तन में पानी ले लीजिए और जितने भी छिले हुए इसके छिलके हैं उनको पानी के अंदर डाल दीजिए। करीबन एक दिन पूरा रात भर इसको आप ऐसे ही पानी में रहने दीजिए। अगले दिन ये जितना भी पानी होगा इसके अंदर आलू के जितने भी मिनरल्स हैं वो सारे इस पानी में आ जाएंगे और इस पानी को आप डाल दीजिएगा अपने गमलों में। और जो ये छिलके हैं इन्हें डाल दीजिएगा गमलों की मिट्टी के अंदर दबा के, जिससे आपके पौधे बहुत अच्छे से नेचुरली ग्रो करेंगे और हरे भरे रहेंगे, जल्दी से पौधे सूखेंगे नहीं और ख़राब तो बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो आपका आलू भी काम आ जाएगा और इसके छिलके भी बेकार नहीं जाएंगे। दोस्तों, जब कभी भी हम सुबह चाय बनाना शुरू करते हैं तो हम सबसे पहले उसमें पानी, अदरक, चाय पत्ती, चीनी डाल देते हैं। उसके बाद उसमें दूध डालकर चाय को अच्छे से उबाल लेते हैं और चाय को पी लेते हैं। लेकिन उसके बाद हमारी जब चाय उबल जाती है, हम चाय पी लेते हैं, तो हम उस चाय पत्ती का क्या करते हैं? शायद सभी लोग यही करते हैं कि उसको बेकार समझकर फेंक देते हैं, क्योंकि किसी तरीके का कोई काम तो उसका होता नहीं है। लेकिन आप उस बची हुई चाय पत्ती को भी बिल्कुल अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। फेंकनी तो वैसे भी है इसे डस्टबिन में, तो सबसे पहले क्यों ना इसका यूज़ कर लिया जाए। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे कि जो अदरक है इसको अलग कर लेंगे और जो चाय पत्ती है इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मिक्सी के जार में इसको क्यों डाला जा रहा है। देखने में थोड़ा सा ही गंदा तो लगता है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा काम का है। अगर आप इसको करेंगे तो आपका एक तो मिक्सी का जार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है, किसी तरह की गंदगी इसमें नहीं आने वाली है। आपने अक्सर देखा होगा और शायद सुना भी होगा कि कांच के ग्लास को अगर साफ़ करना हो, उनको बेदाग रखना हो, चमकीला रखना हो, तो आप चाय पत्ती का यूज़ करिए। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर आप चाय पत्ती का यूज़ इस मिक्सी के जार में करते हैं तो आपके मिक्सी के जार में शाइन तो आती ही है, साथ ही साथ बहुत अच्छे से ये साफ़ रहता है और थोड़ा सा हमने जिसमें फॉइल पेपर ऐड किया है इसकी वजह से इसकी ब्लेड भी बिल्कुल ख़राब नहीं होती है और बहुत अच्छे से शार्प हो जाती है। तो इस तरीके का यूज़ आप ज़रूर कीजिएगा और अपने मिक्सी के जार को बिल्कुल सेफ रखिएगा। दोस्तों, अक्सर जुराबों का यूज़ तो हम सभी लोग अपने पैरों में पहनने के लिए ही करते हैं, लेकिन इसके अलावा हम किस चीज़ में इसका यूज़ करते हैं, अगर आप मेरी पहली वीडियोस देखी होंगी आपने तो शायद आपको पता होगा कि मैंने जुराबों को यूज़ करने के काफ़ी सारी ट्रिक्स उसमें बताई हैं। तो दोस्तों, आज हम यूज़ करेंगे इनका चूड़ियों के ऊपर। जब कभी भी हम लेडीज़ या लड़कियां चूड़ियाँ पहनती हैं तो कई सारी चूड़ियाँ ऐसी होती हैं जो बहुत ही ज़्यादा टाइट होती हैं, मुश्किल से हाथ में चली तो जाती हैं लेकिन कभी निकालना हो तो बहुत ही ज़्यादा मुसीबत हो जाती है और निकलती बिल्कुल भी नहीं है, हाथों में बहुत ज़्यादा दर्द हो जाता है। तो ये जुराब हमारा बहुत अच्छे से और आसानी से इन चूड़ियों को निकालने में बेहद कारगर है, बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। जैसे कि आप कोई भी सॉक्स ले लीजिए, नई पुरानी जैसे भी आपके घर में अवेलेबल हो, उसके बाद सॉक्स को इन चूड़ियों की मदद से आप देख सकते हैं कैसे निकाल देंगे हम आसानी से, बिना किसी तकलीफ़ के, बिना किसी दर्द के, बिना किसी परेशानी के। आपकी जितनी भी टाइट चूड़ियाँ होंगी बिल्कुल आसानी से कुछ ही सेकंड्स के अंदर बाहर निकल जाएंगी आपके हाथों से और ना ही आपको किसी तरीके का दर्द झेलना पड़ेगा, ना ही किसी तरीके की रेडनेस आपके हाथों में होगी और ना ही किसी तरीके का पेन आपको महसूस होगा। और ये जो सॉक्स हैं इसकी मदद से आपकी सारी टाइट चूड़ियाँ बहुत आसानी से चली भी जाएंगी। तो जैसे मेरे पास जो चूड़ियाँ है ना, इसमें जो रेड वाली है ये तो लूज़ है, ये तो बहुत आसानी से हाथ में चली जाती है, लेकिन ये जो दूसरी कांच की चूड़ी है ये बहुत ही ज़्यादा टाइट रहती है और जब कभी भी पहनना होता है या उतारना होता है तो बहुत ही ज़्यादा पेन ये करती है और साथ ही साथ हाथों को बहुत ज़्यादा रेड कर देती है और बहुत ही ज़्यादा दर्द भी होता है। तो मैं तो अब से यही ट्रिक आजमाने वाली हूँ। आपको ये ट्रिक पता थी या नहीं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस ट्रिक को यूज़ करेंगे या नहीं ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करिएगा।
दोस्तों, हाउसवाइफ का काम रोज़ सुबह किचन से शुरू होता है और किचन में सबसे पहला काम हमारा होता है इन प्याज को काटना। और ऐसा कोई दिन नहीं जाता कि जब हमें प्याज काटते वक्त आंसू ना निकले हों। लेकिन प्याज काटना भी ज़रूरी है क्योंकि सब्जी को टेस्टी भी बनाता है यही प्याज। लेकिन अगर हम कोई भी ट्रिक आजमा लेते हैं ना कई बार, तो भी हमारी आंखों से आंसू निकलते ही निकलते हैं। सारी ट्रिक्स फेल हो जाती हैं, सारे तरीके फेल हो जाते हैं। लेकिन आज जो मैं तरीका आपको बताने वाली हूँ, अगर आप इस तरीके को यूज़ करेंगे तो आपकी आँखों से गारंटी है कि एक भी आंसू नहीं गिरने वाला है। जब कभी भी आपको प्याज काटना हो, सब्जियां काटनी हो, तो सब्जियां बाद में काटिएगा, पहले प्याज ही काट के इस तरीके से छील के रख लीजिए। जब कभी भी हम प्याज को बीच में से काटना शुरू करते हैं, छोटा-छोटा सब्जी के लिए चॉप करते हैं या लंबा-लंबा चॉप करते हैं, तो ही हमारे आंखों से आंसू निकलते हैं। तो सबसे पहले एक बर्तन में पानी ले लीजिए और प्याज को अच्छे से छील लीजिए। छीलने के बाद आप उस पानी के अंदर डाल दीजिए थोड़ा सा दो चम्मच विनेगर। विनेगर आपके पास अगर वाइट है तो वाइट विनेगर यूज़ कर सकते हैं, अगर वाइट विनेगर नहीं है आपके पास एप्पल विनेगर है तो उसका यूज़ भी आप कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी विनेगर आपके पास हो तो दो चम्मच उसमें डाल दीजिए। कई बार ऐसा होता है कि हमें एक प्याज काटनी है, लेकिन कई बार ऐसे टाइम आता है कि हमें ना काफ़ी सारी प्याज काटनी पड़ जाती है। कभी घर में कोई त्यौहार होता है तो हम ज़्यादा मात्रा में कुछ सब्जियां बनाते हैं, तो उस टाइम पे ये तरीका बहुत कारगर है, आपको बहुत मदद करेगा और आंखों से बिल्कुल भी आंसू नहीं निकलेंगे। तो दोस्तों, ये काफ़ी सारी ऐसी ट्रिक्स थी जिनका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपकी डेली काम तो आसान होती ही है, साथ ही साथ आपकी बचत भी काफ़ी सारी होती है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सारे तरीके पसंद आए होंगे और आपकी रोज़मर्रा की लाइफ में ये बहुत आपकी हेल्प करेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Bye bye.